आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम dharmendershah है। आज मैं आपको pan card से रिलेटेड एक बड़ा अपडेट देने जा रहा हूँ। अगर दोस्तों आपका अगर pan card नहीं बना है, अगर बन भी चुका है, अगर आपके फैमिली में कोई मेंबर है जिसका pan card नहीं बना है, तो दोस्तों आप free of cost pan card बनवा सकते हैं। कैसे बनेगा मैं पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा। सिंपल तरीके से आप घर बैठे-बैठे आप pan card मात्र एक या दो दिन में पा सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। इसके, इसमें आपका जो आधार कार्ड है या जिसका आप pan card बनवाने जा रहे हैं, उनके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर होना कंपलसरी है। इसके बिना उनका pan card नहीं बनेगा। तो दोस्तों pan card बनाने के लिए बेसिकली करना क्या होगा, सबसे पहले आपको इनकम टैक्स, सबसे पहले क्रोम्स में जाकर या गूगल में जाकर इनकम टैक्स लिखना। बस आपको इनकम टैक्स टाइप करना है। मैं टाइप करता हूँ income tax, income tax department आएगा। सबसे टॉप वाला जो आएगा लिंक ना, उस पर क्लिक करना, ई फिलिंग होम पेज पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद ठीक है, आपको लेफ्ट साइड में क्विक लिंक, लेफ्ट साइड में क्विक लिंक का ऑप्शन आएगा। उसके सबसे पहला वाला जो लाइन है instant PAN through Aadhaar card पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद क्या प्रोसेस है वो मैं बताता हूँ। देखिए इजी एंड पेपरलेस प्रोसेस है, ठीक है। Get PAN with ten minutes, दस मिनट के अंदर आप pan card यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ई pan card आपको मिलेगा। यहाँ पे डी, अ, फिजिकल आपके पास नहीं आएगा, ये आपके मेल आईडी पर आएगा, ठीक है। अ, all you need is Aadhaar card and link mobile number. जो भी आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक का होना कंपलसरी है, इसके बिना आपका जो pan card है नहीं बनेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, रिमेंबर, ऑलवेज रिमेंबर है कि PAN allotted based on Aadhaar is free of cost. PAN PDF will be generate and issue to applicant. दोस्तों यहाँ पर आधार बेस्ड आपका pan card बनेगा। तो दोस्तों यहाँ पे टू ऑप्शंस है, गेट न्यू pan card, उसके बाद आता है दूसरा सेक्शन है check status and download PAN card. ये दो ऑप्शंस आएगा। अगर आपका pan card नहीं बना है तो सबसे पहले आपको करना है गेट न्यू pan card पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपल प्रोसेस है। देखिए आप सबसे पहले पूछेगा enter your Aadhaar number for PAN allotment. जो भी आपका आधार नंबर है वो यहाँ पे एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद कैप्चा जो भी है उसको फिलअप कर दीजिए और, अ, आई कंफर्म that पे टिक लगा दीजिए। उसके बाद क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, first I have never been allotted a permanent, आपके पास कोई भी कुछ इन, अ, क्वेरी पूछ रहा है, ठीक है। तो टिक करने के बाद आपको जनरेट आधार ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके पास आधार कार्ड पे जो मोबाइल नंबर आपने दिया है उस पर एक ओटीपी नंबर आएगा, वो यहाँ पर फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद आपका आधार कार्ड का पूरा ढांचा वहाँ आ जाएगा। जो भी आपके आधार कार्ड में फ़ोटो अपडेटेड है वही फ़ोटो आपके Pan card में भी अपडेट होगा। तो वहाँ पे कंफर्म करने के बाद फिर उसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद एक ओटीपी और आएगा, वो वहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद वो सबमिट हो जाएगा, आपका सक्सेसफुल हो जाएगा कि आपने एक्नॉलेजमेंट का मैसेज आपके मोबाइल नंबर पे आ जाएगा। उसके बाद या तो एक दिन के बाद सेम इसी वेबसाइट को ओपन करना है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वाले को, सेम उसी जगह पे आना आपने instant PAN card through Aadhaar card. तो यहाँ पर उसके बाद क्या करना, आपने आना है check status and download PAN card. तो दोस्तों यहाँ पे आधार नंबर डालना आपने, फिर आपने क्या करना है, कैप्चा कैप्चा फिलअप करना है और सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद फिर से आपके मोबाइल पर ओटीपी नंबर आएगा जो आपके आधार कार्ड से लिंक है। जैसे ही आप ओटीपी डालेंगे वैसे ही आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद उसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद जब उसको ओपन करेंगे तो आपको डेट ऑफ बर्थ आपका जो है, जैसे सपोज करें किसी का 25 दिसंबर 25 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे है, तो 25 ट्वेल्व पच्चीस ट्वेल्व उन्नीस सौ पंचानवे बस विदाउट स्पेस डालना है और ये पीडीएफ ओपन हो जाएगा। तो आप किसी भी कंप्यूटर शॉप से जो लेमिनेशंस वगैरह करते हैं उसका print out, colour print out निकलवा के उसका अच्छी तरह से लेमिनेशंस करवा लें और आपका Pan card बन गया। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो आज ही ट्राई करें। अगर कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। तो thank you very much for watching this video. Bye bye.